हेलो बच्चों, नमस्कार। बिल्कुल आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप 225 का गुणनखंड कैसे करते हैं अभी हम देखेंगे। तो आप जानते हैं गुणनखंड का मतलब क्या होता है, किसी भी नंबर को अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिखना। ये कौन सी है? दो, तीन, पाँच, सात। तो सर्वप्रथम जैसे हम इसमें देखें तो दो से विभाज्य नहीं, लेकिन तीन का भाग जा रहा है, तो दो सौ पच्चीस भाग तीन किया कितना? सात बार पाँच बार, कितना आ गया? पचहत्तर। पिचहत्तर में फिर तीन का भाग जा रहा है दो बार पाँच बार, पच्चीस, पच्चीस में पाँच का भाग जा रहा है पाँच बार, पाँच में पाँच का भाग आपका एक बार। तो दो सौ पच्चीस के गुणनखंड क्या आ गया आपके पास? तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच। तीन कितनी बार है? दो बार है, इसका घात दो, पाँच दो बार है, इसका घात दो। तो इसको इस तरीके से आप आसानी से समझ सकते हैं और जितना इसका अभ्यास करेंगे उतना ही आपके लिए और आसान हो जाएगा।